हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं सभी ठीक होंगे। बड़ी खबर सीधे UP Scholarship को लेकर आ रही है और UP Scholarship में यह बताया जा रहा है बच्चों कि अब आपके ऑनलाइन आवेदन करने की जो तिथि है वो 10 जनवरी तक बढ़ा दी गई है। भैया कब तक कॉलेज में जमा कर सकते हैं और कैसे भर सकते हैं, तब इसकी कोई आवेदन की तिथि इन्होंने इस तरीके से नहीं बताया, लेकिन इन्होंने कहा कि ऑनलाइन आवेदन करने की मतलब इंटरनेट पर फॉर्म भरने की, UP Scholarship का फॉर्म भरने की जो डेट है वो 10 जनवरी तक बढ़ा दी गई थी। पहले ये डेट 31 दिसंबर तक था, लेकिन अब 10 जनवरी तक बढ़ा दिया गया। बच्चों अब आगे के इस पूरे वीडियो में जानेंगे कि जो बच्चे पहली बार लखनऊ विश्वविद्यालय में एडमिशन ले रहे हैं तो वो अपने UP Scholarship का फॉर्म कैसे भरेंगे। इस वीडियो में हम उन्हें स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस करके बताएंगे ताकि उनका फॉर्म बिल्कुल सही हो और सही से उनकी scholarship आए। ठीक है, आपको पता है आपकी जितनी फीस होती है गवर्नमेंट क्या करती है, जितना फीस होगा आपका पूरे साल का प्लस तीन हजार रुपया मिला के गवर्नमेंट आपको देती है। तो वही मान के चलिए अच्छा खासा अमाउंट मिल जाता है आपको। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों। अगर आप पहली बार लखनऊ विश्वविद्यालय या संबद्ध कॉलेज में एडमिशन लिए हैं और पहली बार आप scholarship फॉर्म भरने जा रहे हैं तो ये वीडियो आप अंत तक जरूर देखिएगा। ठीक है, देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है, UP Scholarship वाले वेबसाइट पे चले जाइएगा। ठीक है भैया, आ गए UP Scholarship की जो वेबसाइट है, यहाँ हम पहुंच गए। ठीक है, पहुंच गए हम। ठीक है, UP Scholarship की वेबसाइट पे पहुंच गए। पहुंचने के बाद से आपको क्या करना है, स्टूडेंट वाले कॉर्नर पे क्लिक करना है। स्टूडेंट वाले कॉर्नर पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा। तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन वाले बटन पे क्लिक करना है। ठीक है, आप क्या करिएगा, रजिस्ट्रेशन वाले बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही रजिस्ट्रेशन वाले बटन पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का ऑप्शन खुल के आएगा। तो सबसे पूछे पहले पूछेगा कि पहले आप ये बताइए कि आप किस जिले में पढ़ रहे हो, जहां आप पढ़ रहे हो। जैसे आप लखनऊ जिलों में पढ़ रहे हो तो लखनऊ लिखिएगा। शिक्षण संस्थान का नाम, आपके कॉलेज का नाम आ जाएगा। अगर यूनिवर्सिटी में पढ़ते होंगे तो यूनिवर्सिटी का नाम आ जाएगा। वर्ग, जाति, समूह, ठीक है, जनरल है, ओबीसी है, एससी है, इसमें आप बता दीजिएगा। ठीक है, और उसके बाद से धर्म क्या है, कैसे है, ठीक है, छात्र छात्रा का नाम, ठीक है, मोबाइल नंबर, ठीक है, हाई स्कूल कौन से साल में पास किया था, ठीक है, और हाई स्कूल का बोर्ड कौन सा था, ठीक, हाई स्कूल का बोर्ड के बाद से आपसे ये सारे ऑप्शन पूछे जाएंगे। पूछने के बाद फिर बच्चों आपसे पूछा जाएगा अनुक्रमांक संख्या, तो आपको यहाँ भरना है। ठीक है, ये मैंने पहले वीडियो में बताया है, तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि कैसे आप scholarship फॉर्म के लिए रजिस्टर करें, तो उसे आप देख के कर लीजिएगा। ठीक है, अब आगे का प्रोसेस हम करते हैं बच्चों, सभी के आगे का प्रोसेस हम शुरू करते हैं। देखो उसके बाद से आपको ये सारे प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद फिर आपको एक रिसिप्ट मिल जाएगी इस तरीके से। ठीक है, ऐसे रिसिप्ट आ जाएगी जैसे ही आप वो रजिस्ट्रेशन वाला प्रोसेस फाइनल करेंगे। ठीक है भैया मेरे को रिसिप्ट मिल गई, अब क्या करना है, फिर आपको लॉगिन करना है। लॉगिन कैसे करोगे, तो आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन संख्या जो आपने पासवर्ड बनाया था, ठीक है, पासवर्ड डालिएगा और उसके बाद से ये कैप्चर कोड भर दीजिएगा, ठीक है। और मोबाइल नंबर का भी अब इन्होंने ऑप्शन दे दिया है, तो आप मोबाइल नंबर जो आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम, ध्यान रखिएगा रजिस्ट्रेशन के टाइम सिर्फ आधार से लिंक मोबाइल नंबर आप दीजिएगा, ठीक है। देख लिया बच्चों, आगे बढ़े, ठीक है। कुछ जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से ये पूरा पोर्टल खुल के आएगा। अब देखिए इतने स्टेप से आपको गुजरना पड़ेगा। सबसे पहले आपने रजिस्ट्रेशन किया, हाँ भैया रजिस्ट्रेशन कर लिया, उसके बाद से आपको रजिस्ट्रेशन स्लिप मिल जाएगा, दोनों पे ग्रीन टिक लग गया। अब आ गया डीजी लॉकर से सत्यापन करें, ठीक है, ये भी पूरा प्रोसेस समझाऊंगा आपको। छात्रवृत्ति हेतु आवेदन पत्र भरें, ये भी पूरा समझाऊंगा। फोटो कैसे अपलोड करना है, किस तरीके से होगा, ये भी समझाऊंगा आपको। आवेदन पत्र कैसे आपको संशोधित करना है, ठीक है। आय प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र कैसे आपको फिल करके वेरीफाई करना है उस scholarship पोर्टल पे, ये भी समझाऊंगा। और आधार से कैसे उसको लिंक करना है ये भी बताऊंगा। तो पूरे स्टेप को ध्यान से देखिएगा, वीडियो थोड़ा लंबा होगा, डरिएगा नहीं, ठीक है, छोड़ के जाइएगा नहीं वरना आपका लॉस हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि मैं बता रहा हूं आपको सारी चीजें। अब देखिए सबसे पहले जब भी आप डीजी लॉकर के पास वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे तो डीजी लॉकर वाले पे क्लिक करेंगे तो ऐसा कुछ ऑप्शन आपके सामने खुल के आ जाएगा, click here for DigiLocker verification, ठीक है। आ गया ऑप्शन, क्लिक कर दिया भैया। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आपसे कहेगा, आपका scholarship का रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ दिखाएगा, ठीक है, और यहाँ पे आपका कैप्चर कोड दिखाएगा और फिर जनरेट ओटीपी का ऑप्शन आएगा, ठीक है, जनरेट ओटीपी का ऑप्शन आएगा। जैसे ही आपके नंबर पे ओटीपी आएगा आप क्या करिएगा, ओटीपी फिल कर दीजिएगा, ठीक है, जो आपने नंबर में डाला होगा, फोन नंबर में डाला होगा, ठीक है। भैया मैंने फिल कर दिया, सबमिट ओटीपी के ऑप्शन पे आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद से कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा, ध्यान दीजिएगा, ये देखिए we are redirecting external website, मतलब अब ये क्या करेगा कि आपको डीजी लॉकर वाले वेबसाइट पे पहुंचा देगा, ठीक है, उस पर आप ओके कर दीजिएगा। ओके करने के बाद फिर आप ये डीजी लॉकर की वेबसाइट पे चले आएंगे, ठीक है। ये डीजी लॉकर बनाया क्यों गया, ये गवर्नमेंट ने कहा कि अब जो भी स्टूडेंट होंगे वो अपना प्रमाण पत्र इस पे रख सकते हैं और ये गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको कुछ हाथ में लेके जाने की जरूरत नहीं है, बस ऐप निकालो दिखा दो, ठीक है। तो अब इस पे क्या करना होगा भैया, क्या करना होगा, देखो जो पहली बार स्टूडेंट डीजी लॉकर पे आएंगे तो उनको क्या करना होगा, इस पे एक अकाउंट बनाना होगा, साइन अप करना होगा, साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। अगर आपके पास पहले से आपने डीजी लॉकर बनाया है, क्लास ट्वेल्थ ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड जब डालना था, जब ट्वेल्थ में आप पढ़ रहे थे, मार्कशीट निकाल रहे थे या जब भी कर रहे थे, तो उस समय आपने डीजी लॉकर से मार्कशीट निकाली होगी, तो हो सके आपने आईडी बनाई हो, तो एक बार मोबाइल नंबर डाल के देख लीजिएगा, अगर वेरीफाई होगा तो ठीक है, वरना फिर आधार नंबर से वेरीफाई कर लीजिएगा, ठीक है। आधार नंबर से करने के बाद फिर आपको क्या करना, जैसे ही साइन अप पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद से जो बच्चों ने अभी तक कुछ नहीं किया है डीजी लॉकर पे, उनको साइन अप करना। साइन अप के टाइम आपको क्या करना, आपका आधार नंबर डालना। जैसे ही आधार नंबर डालोगे आपके आधार वाले नंबर पे एक ओटीपी आएगा लिंक नंबर पे। ध्यान रखिएगा, आपको अगर scholarship फॉर्म भरना है तो आपका जो आधार हो आपके फोन नंबर से लिंक होना चाहिए, ठीक है।
जैसे ही फोन नंबर पे लिंक होगा सबमिट वाले बटन पे क्लिक करिएगा, सबमिट हो जाएगा। उसके बाद से आपको कहेगा कि एक काम करो, छह डिजिट का कोई ऐसा सिक्योरिटी पिन बना लो, जब डिजी लॉकर पे लॉगिन करना तो आपको पूरा करना होगा। जैसे ही मान लो आप आधार नंबर से लॉगिन कर लिया, आधार नंबर से आपने लॉगिन किया, ठीक है, उसके बाद से सिक्स डिजिट का वो जो सिक्योरिटी कोड आपने बनाया था वो भी लिख दो आप, ठीक है, सिक्योरिटी कोड बना दे, फिर साइन इन करो। जैसे ही साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके नंबर पे फिर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर आपको एक कहेगा कि अपना कोई बढ़िया यूजर नेम बना लो अगर बनाना चाहते हो तो आप क्या करोगे, यूजर नेम अपना जो भी आप डालना चाहोगे दो डिजिट का, जैसे Ramesh double zero one two या Rohit double zero one two, इस तरीके से कोई भी चूज कर लो, ठीक है। यूजर नेम बना लिए, ठीक है। यूजर नेम बनाने के बाद फिर आपका ये डिजी लॉकर सत्यापन करे, ठीक है, ये पूरा टास्क इस तरीके से पूरा हो जाएगा। मतलब डिजी लॉकर पे क्या होगा, आपका फोटो दिखा देगा, पूरा आपका डिटेल दिखा देगा, ये सारे प्रोसेस हो जाएंगे पूरे अच्छे से, ठीक है। फिर आप बढ़ेंगे छात्रवृत्ति हेतु आवेदन कर रहे हैं, ठीक है। जैसे ही आप इस पोर्टल पे क्लिक करेंगे छात्रवृत्ति हेतु आवेदन करें तो आपके पास कुछ इस तरीके से ये पूरा इंटरफेस खुल के आएगा, जैसे डिजी लॉकर का वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद से आएगा ऑप्शन पाठ्यक्रम का प्रकार। अब पाठ्यक्रम का प्रकार भैया ये कैसे पता चलेगा मैं सेल्फ फाइनेंस में पढ़ता हूं कि रेगुलर में? देखो सेल्फ फाइनेंस और रेगुलर, ठीक है। रेगुलर कोर्सेस वो कोर्सेस होते हैं जो जिस जिसका आपको पता है रेगुलर फीस जो होती है वो गवर्नमेंट चार्ज करती है, ठीक है, जो इनिशियली फीस डिसाइड होता है। सेल्फ फाइनेंस कोर्स वो कोर्स होता है जो यूनिवर्सिटी ऑफर करता है। तो आपके फीस रिसिप्ट में ये क्लियरली मेंशन रहता है कि आपका कोर्स एसएफ है या आपका कोर्स रेगुलर है। तो यहाँ पे चूज कर लीजिएगा जो आपका कोर्स होगा आपने फीस रिसिप्ट से देख के, ठीक है। उसके बाद से पाठ्यक्रम का नाम, मतलब कौन से पाठ्यक्रम में हो, B A, B S C, B com, जो भी आपका पाठ्यक्रम हो उसका नाम चूज कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे बीएससी हुआ, बीए हुआ, बीकॉम हुआ, मास्टर ऑफ कॉमर्स हुआ, तो इसमें सारे सब्जेक्ट की लिस्ट आपको मिल जाएंगे। फिर पूछेगा पाठ्यक्रम ब्रांच का नाम, ठीक है, तो ब्रांच में ऑप्शन दे देते हैं जो भी आप सेलेक्ट करते हो, ठीक है। पाठ्यक्रम की अवधि कितने साल की है, तो बीकॉम चार साल का है तो यहाँ चार साल का भी ऑप्शन आ रहा होगा, कहीं कहीं तीन साल का ऑप्शन आ रहा होगा, ठीक है, तो उससे घबराना नहीं है। क्या लेटरल एंट्री के आधार पर हुआ है तो नो कर दीजिएगा, जितने लोग लखनऊ यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं लेटरल एंट्री, बाकी बीटेक वाले यस कर देंगे, बाकी सभी नो करिएगा। नो करने के बाद आपसे पूछेगा क्या आप लखनऊ विश्वविद्यालय या जहां भी पढ़ते हैं वहां पे क्या हॉस्टल की सुविधा है। अगर आप हॉस्टल में रहते होंगे तो आवासीय छात्र पे क्लिक करिएगा, नहीं तो दिवा छात्र पे। फायदा क्या होगा भैया इसे क्लिक करने पे, आपको गवर्नमेंट की तरफ से एक डिसाइडेड फंड होता है वो आपको मिल जाता है, ठीक है। तो फिर इतना क्लिक करने के बाद से आपका क्या करिएगा, पाठ्यक्रम में प्रवेश की प्रथम प्रवेश की तिथि। अब भैया ये तिथि क्या होगी, ये आपका जिस दिन एडमिशन हुआ था, जिस दिन वो फीस रिसिप्ट जनरेट होके आई होगी उस दिन का ये डेट डालना है आपको, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर में होगा। फिर उसके बाद से वर्तमान में फिर वही डेट डालना आपको, ठीक है, अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर में होंगे। अगर थर्ड फिफ्थ में होंगे तो थर्ड फिफ्थ वाला डेट डालिएगा, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे आपको इनरोलमेंट नंबर भरना है जो आपके फीस रिसिप्ट में ये सारी डिटेल आपको मिल जाएंगे, ठीक है, फीस रिसिप्ट में। उसके बाद से अफिलिएटेड बोर्ड एजेंसी का नाम या यूनिवर्सिटी का नाम आ जाएगा, अगर कॉलेज में पढ़ते होगे तो कॉलेज का नाम आप सेलेक्ट कर देना। क्या ट्वेल्थ के मेरिट के आधार पे हुआ तो नो कर देना, ठीक है। पाठ्यक्रम की पात्रता, तो जो लोग बीए बीएससी बीकॉम के लिए फॉर्म भर रहे होगे वो लोग इंटरमीडिएट पे क्लिक कर देना, इंटरमीडिएट का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। क्या वर्तमान जेई नीट के थ्रू हुआ है तो नहीं, नो पे क्लिक कर देना। प्रवेश परीक्षा तो ये वाले ऑप्शन आपके तब नहीं खुलेंगे, ठीक है। जैसे क्लिक करिएगा तो कुछ इस तरीके से पूरा ओपन होके आएगा, ठीक है। ओपन होने के बाद से ये सारी चीजें हमने आपको बता दिया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। काउंसलिंग के आधार पे ये सभी चीजें नो रहेंगी। फिर नीचे आएंगे तो नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कि आपको अपने हाई स्कूल का नंबर, ठीक है, पूर्णांक टोटल मार्क्स कितना था, कितना आपको मिला था, परसेंटेज कैलकुलेट करके डालिएगा और स्कूल कॉलेज का नाम, स्कूल का नाम डालिएगा। वही है इंटरमीडिएट वाला, ठीक है। अगर आपका कोर्स पीजी का होगा तो ये स्नातक वाला ऑप्शन आएगा। अगर आपने पाठ्यक्रम की पात्रता में डाल दिया स्नातक, आप पीजी कोर्स के होंगे, नहीं डाले होंगे तो आपके पास ये ऑप्शन नहीं आएगा, सिर्फ हाई स्कूल इंटरमीडिएट का। फिर आपको कैप्चर कोड भरना बच्चों, लॉक कर देना, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। भैया सबमिट हो गया। अब आगे क्या करना है, अब आगे आ जाएगा निजी, मतलब आपको आपके घर का एड्रेस बताना है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इसमें जो एड्रेस फिल करिएगा बच्चों वो सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, आधार कार्ड पे जो एड्रेस होगा वो भर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ विकलांग यदि हो तो नो पे क्लिक कर दीजिएगा, अगर नहीं है तो नहीं पे क्लिक करिएगा। फिर पूछेगा माता पिता का साक्षरता, ठीक है, क्या आपके मम्मी पापा पढ़े हैं कि नहीं है, उसके बाद से उनके कोर्स डिटेल पूछेगा और कब से क्या है वैसे भर दीजिएगा, ठीक है, जिस तरीके से कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। इतना भरने के बाद फिर आपसे बैंक के बारे में पूछेगा कि भैया बैंक का डिटेल जरा दे दो कि आपका खाता किस अकाउंट में है, ठीक है, कौन से बैंक में आपका अकाउंट है, ठीक है, और कहाँ पे आपका आ, कौन से जनपद में खाता है, ब्रांच का क्या नाम है, ठीक है, आपके बैंक खाता संख्या क्या है, ठीक है, आईएफएससी कोड क्या है और क्या नाम आपके बैंक अकाउंट पासबुक पे क्या नाम लिखा है, ठीक है। जैसे इतना इंटर करोगे अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद से फिर आपसे पूछेगा कि कितने पैसा फीस, मतलब कितने रुपए आपने कॉलेज या अफिलिएटेड कॉलेज में जमा किया। तो बच्चों आपको पता है साल में scholarship कितनी बार मिलती है, तो साल में एक बार मिलती है। तो आपको अपने फर्स्ट सेमेस्टर का फीस प्लस सेकेंड सेमेस्टर का फीस, इसका जितना टोटल आएगा वो टोटल फीस आपको लिख देना है। मतलब जितना आपके फीस रिसिप्ट में लिखा होगा पहले सेमेस्टर इंटू टू कर देंगे, जो अमाउंट आएगा वो आप भर दीजिएगा। उसके बाद से आपको ये कैप्चर कोड भर देना। भरने के बाद से फिर आपका गैप गत वर्ष पूछेगा, ठीक है, जो आप कौन से मतलब इंटरमीडिएट पास किए हैं तो उसका डिटेल पूछेगा। तो इंटरमीडिएट का डिटेल पूछेगा तो गत वर्ष परीक्षा फल पास, ठीक है, परीक्षा प्रणाली, तो दोनों में वार्षिक वार्षिक हो जाएगा। जो फर्स्ट सेमेस्टर वाले स्टूडेंट होंगे उनके में क्या होगा, वार्षिक वार्षिक, क्योंकि बोर्ड एक बार होता है, साल में दो बार तो हो नहीं रहा है ना, बोर्ड एक बार हो रहा है तो बोर्ड का रिजल्ट बता रहा है, ठीक है। पूर्णांक कितना था और कितना नंबर आप, आपको मिला, ठीक है, और उसके बाद वर्ष यहाँ भी पूर्णांक क्या ही पूछा है, ठीक है, कितने परसेंटेज आए खुद कैलकुलेट कर लेगा, आपको कैलकुलेट करने की जरूरत। और जहां से आपने ट्वेल्थ किया होगा स्कूल का नाम, शिक्षण संस्थान का नाम। फिर आपको ये कैप्चर कोड भरना है, अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, क्लिक करेंगे अपडेट हो जाएगा। फिर आपके सामने कुछ इस तरीके का विंडो ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद से देखिए क्या लिख के आएगा कि आपके सफलतापूर्वक भरी गई है, ठीक है, फोटो अपलोड करने का, फोटो बिना आवेदन सक्सेसफुल नहीं माना जाएगा, ठीक है। इतना ऑप्शन करने के बाद से अब आपके द्वारा देखिए यहाँ पे देखेंगे तो अब आपका फोटो ऑटोमेटिक अपलोड हो गया, ठीक है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा गया। क्यों अपलोड हो गया? क्योंकि आपने जो डीजी लॉकर से वेरिफिकेशन किया था यही वाला फोटो आपका यहाँ उठा के चला आएगा, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब एक ऑप्शन मिलेगा, कहेगा आवेदन पत्र संशोधित करें, मतलब अगर कोई गलती वलती हो गई है तो इसका संशोधन कर लीजिए, कुछ गलती हो गया तो उसे सही कर लीजिए, नहीं तो आगे बढ़िए। अब आगे कैसे बढ़ोगे आप? देखो आगे बढ़ने के लिए इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने ये कहा है कि आप आय और जाति प्रमाण पत्र का अब आपको वेरिफिकेशन करना, कैसे करना है, आपको कुछ जमा नहीं करना है। आप सीधा देखिए आय और जाति प्रमाण पत्र, पहले बोलेगा आय प्रमाण पत्र का वेरिफिकेशन कर दो भाई, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आय प्रमाण पत्र का आवेदन क्रमांक संख्या, ठीक है, और प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या, ये दोनों आपके आय प्रमाण पत्र पे होगा। अब फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट होंगे तो एक नया नियम कानून आया है कि आपको अपने सिर्फ पापा की जो फोटो लगी होगी आय प्रमाण पत्र, वही आय प्रमाण पत्र आपको लगाना है, ठीक है, उसका क्रमांक संख्या। फिर आपको क्या करना है, ये कैप्चर कोड डाल देना है, फिर वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही वेरीफाई करेंगे, वेरीफाई इनकम डिटेल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ये अपने आप वेरीफाई हो जाएगा। फिर सेम उसी तरीके से जाति प्रमाण पत्र जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट होगा, जनरल वालों से ये नहीं मांगेगा, सिर्फ ओबीसी और एससी और एसटी स्टूडेंट से मांगेगा, ठीक है। जैसे ही आप वेरीफाई करोगे, ठीक है, जैसे ही क्रमांक संख्या डालोगे, ठीक है, प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या, उपजाति आपकी कौन सी है, ठीक है, यह उपजाति जो होता है वो आपके कास्ट सर्टिफिकेट में दिया होगा, तो आप उसे घबराइएगा नहीं, ठीक है। जैसे इतना करने के बाद से फिर क्या होगा, आपको वेरीफाई कर देना है। जैसे इतना वेरीफाई कर दोगे, वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद से आपके पास एक ऑप्शन आ जाएगा कि जो है अब आय जाति प्रमाण पत्र हो गया है वेरिफिकेशन, अब आपको आधार नंबर वाला वेरिफिकेशन करना है, ठीक है। तो उसके बाद से क्या होगा कि आधार नंबर आपको दिया होगा, ठीक है, आपका नाम लिखा होगा, आपका डेट ऑफ बर्थ लिखा होगा और आधार नंबर यहाँ पे डालना होगा, ठीक है।
और प्रमाणित के आधार दोबारा, मतलब दो बार आपको आधार नंबर डालना होगा और ये चीजें ऑलरेडी मेंशन होंगी। फिर I accept पे क्लिक कर दीजिएगा, मतलब ठीक है, आई के वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। फिर अपने आप एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी जाते ही आपका कुछ आधार नंबर वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। नहीं वेरीफाई होगा उस केस में क्या करना है आपको, अगर एक दो दिन देखिएगा, एक बार तुरंत नहीं होता, ओटीपी आता फिर वेरीफाई होता है, तो उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है, तो आप थोड़ा वेट कर लीजिएगा एक दो दिन, ठीक है। फिर क्या होगा, आपके पास एक ऑप्शन आ जाएगा जांच हेतु आवेदन पत्र प्रिंट करें, ठीक है। उसके बाद से आपको क्या करना है, ये फाइनल प्रिंट ये जो आएगा आपका, तो ये अभी जमा करने वाला नहीं है, ये एक बार मिलाने वाला है कि कहीं देखो मैंने फॉर्म तो भर दिया, कहीं कुछ गलत तो नहीं होगा, तो एक बार लेके जाना, आप अपने कॉलेज में दिखा देना, यूनिवर्सिटी में दिखा देना कि भैया जरा ये फॉर्म देख लीजिए कि हमने सही भरा है या गलत है, ठीक है। जैसे वो देख लेंगे फिर कह देंगे ठीक है ले जाओ लॉक कर दो, तो आपको सीधा आना है और यहाँ पे क्या करना है, आपको फाइनल प्रिंट करने के लिए यहाँ पे लॉक कर देना है, ठीक है। जैसे ये लॉक करोगे दो दिन बाद आपका प्रिंट निकल के आ जाएगा, ठीक है। अब हो गया, मतलब ये पूरी चीजें मैंने आपको समझा दिया। अब आपके पास क्या होता होगा कि अब आप scholarship फॉर्म भर रहे हो और आपके पास कुछ डाउट होगा, ठीक है। डाउट के लिए हमारा जो लिंक है ये नीचे पड़ा होगा, जैसे ही आप यहाँ क्वेरी रेज करोगे एक स्लॉट बुक कर लेना, ठीक है। ये बिल्कुल फ्री है, कोई पैसे नहीं चार्ज करने, ठीक है। तो आपको वो स्लॉट बुक करना होगा, फिर मैं आपको कॉल करूंगा, फिर मैं आपसे बात कर लूंगा कि आपकी परेशानी क्या है, फिर मैं आपको वहां गाइड कर दूंगा, ठीक है। तो ये चीजें होंगी, तो आप इस फॉर्म में अपना स्लॉट बुक कर लेना, कॉल कर देना, ठीक है। और बाकी कोई समस्या होती है तो आप LU Update mobile app जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, वहां भी अगर चैट बॉक्स में बताएंगे तो आपकी ये इशू सॉल्व होगी। होप बच्चों ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा, तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल पे नए तो चैनल सब्सक्राइब करके जाइएगा और अपने दोस्तों के साथ तो शेयर करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि जब तक आप शेयर नहीं करोगे तब तक आपके दोस्तों को जानकारी कैसे होगी, ठीक है। तो होप आपको बहुत अच्छा लगा होगा। थैंक यू सो मच बच्चों।